हेलो एवरीवन, आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं, हम उत्तराखंड पीसीएस के हिस्ट्री के क्वेश्चंस यहाँ सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम लेकर आए हैं 2009 के, ठीक है, 2009 एंड 10 के हिस्ट्री के क्वेश्चन। जैसा कि हमने अभी पिछली वर्ष देखा, यानी कि 2006 में जब इसका लास्ट एग्ज़ाम हुआ, इससे पहले तब ओनली चार क्वेश्चन आए थे, लेकिन अब देखिए उन्होंने सारी कमी यहाँ पूरी कर ली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, अल्मोड़ा के निकट लखुओड़यार पर लाल रंग से उकेरी गई जो मानव आकृतियाँ मिली हैं वे किस काल की हैं? तो वे हैं आपके पाषाण काल की। तो पाषाण काल उत्तराखंड में प्रसिद्ध पाषाणकालीन शैल गुफा चित्र स्थित लखुओड़यार आदि मानव कृतियाँ एवं पशुओं के चित्रण के लिए ख्याति प्राप्त है। यह उत्तराखंड के कुमाऊं मंडल में अल्मोड़ा सेराघाट मार्ग पर अल्मोड़ा से तेरह किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक प्राचीन गुफा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते के दफनाए जाने के साक्ष्य मिलते हैं? तो वो बुर्ज होम, जो कि काफ़ी जम्मू कश्मीर में है। जम्मू कश्मीर प्रदेश की झेलम नदी घाटी से अनेक नवपाषाणिक स्थलों की खोज की गई, जिसमें बुर्ज होम और मुजक्कराल, मारतंड आदि प्रमुख है। बुर्ज होम से अनेक सामग्रियां एवं उपकरण के साक्ष्य प्राप्त आए हैं, प्रकाश में आए हैं। यहाँ से कुल्हाड़ियाँ, छेनी, बसूले, खुरपा, गर्दाशीष, कुदाल आदि उपकरणों के साक्ष्य मिलते हैं। साथ ही यहाँ से शवादान की एक विशिष्ट परंपरा के अंतर्गत कुत्तों को मानव शवों के साथ दफनाने के साक्ष्य भी दिखाई देते हैं, जो पारलौकिक सत्ता में उनकी आस्था का प्रमाण देता है। नेक्स्ट है आपका, लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल एक पोर्ट था जो आपके गुजरात में स्थित था। लोथल हड़प्पाकालीन स्थल है जो गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे पर स्थित है। इसकी खोज उन्नीस सौ चौवन में रंगनाव रंगनाथ राव द्वारा की गई थी। यहाँ से एक गोदीवाड़ा का भी साक्ष्य मिला है, जो हमें सिंधु सभ्यता का जल परिवहन व्यवस्था व विदेशी व्यापार से संबंध दिखाता है। यहीं से मोहरें भी मिली हैं, जिससे पता चलता है कि हाँ भाई, हमारे सुमेर सभ्यता के साथ भी संबंध थे। निम्न में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? तो ऑब्वियस है ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है आपका, ठीक है। और ऋग्वेद आर्यों का सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है जो चिकित्सा शास्त्र से संबंधित है, जिसमें दस मंडल, एक सौ अट्ठाईस सूक्त और ये दस हज़ार सॉरी हाँ दस हज़ार चार सौ बासठ रचनाएं हैं। इनको पढ़ने वाले जो ऋषि होते हैं उनको होता या होत्र बोलते हैं। इसके माध्यम से आर्यों के राजनीतिक, सामाजिक इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता कावित्री को समर्पित गायत्री मंत्र का पाठ भी मिलता है, जो कि हम अभी हमने जो 2006 का जो आपका पेपर था उसमें भी आया था ये, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कहाँ था? तो वह था आपका तक्षशिला में। तो तक्षशिला विश्वविद्यालय वर्तमान पाकिस्तान के रावलपिंडी में 18 मील उत्तर की ओर स्थित है। यह मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सबसे बेस्ट केंद्र था और फेमस भी था। यह विश्व यह विरत यह विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था जिसकी स्थापना सात सौ ईसा पूर्व में की गई थी। यह यह पूरे विश्व में दस हज़ार पाँच सौ से अधिक छात्र अध्ययन करने आते थे। यहाँ पर साठ से अधिक विषयों को पढ़ाया जाता था और यह चिकित्सा शास्त्र का एकमात्र सर्वोपरि केंद्र था। साथ ही राजनीतिक शस्त्र विद्या का भी महत्वपूर्ण केंद्र था। इसका कोई एक केंद्रीय स्थान नहीं था, अपितु यह विस्तृत भूभाग में फैला हुआ था। विविध विधाओं में विद्वान आचार्यों ने यहाँ अपने विद्यालय तथा आश्रम बना रखे थे। छात्र रुचि के अनुसार आचार्यों के पास जाते थे और उनसे उस चीज़ की शिक्षा लेते थे। प्राचीन भारतीय साहित्य के अनुसार पाणिनि, कौटिल्य, चंद्रगुप्त, जीवक, प्रसेनजीत आदि ने यहाँ से शिक्षा प्राप्त की और चाणक्य ने तक्षशिला में ही शिक्षा ग्रहण की और यहीं पे शिक्षण का कार्य भी किया। चंद्रगुप्त मौर्य को भी सिखाया और बिम्बिसार के राजवैद्य जीवक ने भी यहाँ से शिक्षा ग्रहण की थी। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन आए थे? तो ये आपके कनिष्क के समकालीन आए थे। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान जो अश्वघोष हैं वह आपके कनिष्क के समकालीन थे और इनके संरक्षण में कनिष्क के समय में कश्मीर कुंडलवन में चतुर्थ बौद्ध संगति भी हुई थी। ये आपका दूसरा पॉइंट हो गया मेन। गणित की पुस्तक है लीलावती। इसके लेखक कौन है आपके? भास्कराचार्य। ग्यारह सौ पचास में लीलावती की रचना की गई थी संस्कृत में, जो गणित एवं ज्योतिषी से संबंधित थी और लिखी गई थी संस्कृत में। इनके द्वारा रचित मुख्य ग्रंथ लीलावती सिद्धांत शिरोमणि का भाग है। सिद्धांत शिरोमणि का भाग है लीलावती, ठीक है। ब्लैक पैगोडा कहाँ स्थित है? तो कोणार्क में, ठीक है। और उड़ीसा राज्य का जो पुरी स्थित कोणार्क का विशाल सूर्य का मंदिर नरसिंह देव वर्मन प्रथम चोड़गंग ने तेरहवीं शताब्दी में बनवाया था। मंदिर को एक विशाल रथ के आकार में बनाया गया और यह अपनी विशिष्ट शैली हेतु प्रसिद्ध है। कोणार्क के सूर्य मंदिर को काला पैगोडा भी कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को द्वारा इसे वर्ल्ड हेरिटेज भी घोषित कर दिया गया। किस प्राचीन भारतीय पुस्तक का पंद्रह भारतीय एवं चार विदेशी भाषाओं में अनुवाद किया गया? तो वह थी आपकी पंचतंत्र। गुप्त काल में विष्णु शर्मा द्वारा रचित थी ये पंचतंत्र। संसार का सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथ माना जाता है। बाइबल के बाद इसका दूसरा स्थान है। इसके बाद इसको पांच भागों में बांट दिया गया: मित्रभेद, मित्रलाभ, मित्र संप्राप्ति और काकुलोकियम और लब्ध प्रणाश और आपका अपरिचित कारक। किस राजवंश ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया? तो चालुक्य ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया। नेक्स्ट है आपका, कहा जाता है कि एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का संबंध है, तो वह बनवाई थी आपकी राष्ट्रकूटों ने बनवाई थी।
ठीक है, और शैव धर्म से संबंधित है ये गुफाएँ। नेक्स्ट है आपका महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? अल बरूनी था। और महमूद गजनवी ने 1001 से 1027 के मध्य सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था। इसके साथ अलबरूनी नामक विद्वान लेकर भारत आया था यह। इसने अपनी पुस्तक किताबुल हिंद में भारत के संदर्भ में अनेक जीवंत जानकारियाँ दी हैं। इसकी पुस्तक में राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक पक्षों के संदर्भ में पर्याप्त जानकारी भी मिलती है जो उस समय थी वहाँ पर। नेक्स्ट है आपका खानवा के युद्ध में कौन पराजित हुआ? तो राणा सांगा पराजित हुए थे बाबर से, ठीक है, और ये सारे बाबर के युद्ध थे। 16 मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस में आगरा से पैंतीस किलोमीटर बाबर एवं राणा सांगा के मध्य खानवा का युद्ध हुआ। युद्ध में बाबर विजयी रहा और गाजी की उपाधि धारण की। इस युद्ध में तुलगामा युद्ध प्रणाली का प्रयोग बाबर द्वारा किया गया। हल्दीघाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ? तो वह हुआ पंद्रह सौ छिहत्तर में, है ना। हल्दीघाटी का युद्ध कब हुआ? अठारह सौ अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर के पीछे अकबर का उद्देश्य महाराणा प्रताप को अपने अधीन करना था। अकबर ने सर्वप्रथम अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर में मानसिंह एवं आसफ खां के नेतृत्व में पाँच हजार सैनिकों को महाराणा प्रताप के विरुद्ध भेज दिया, जिसमें महाराणा प्रताप पराजित हुए और उन्होंने बिना आत्मसमर्पण किए अरावली की पहाड़ियों में शरण ली, जहां से छापामार युद्ध जारी रखा और इस युद्ध में महाराणा प्रताप को मुख्य रूप से भील जनजाति का भी सहयोग मिला। हुमायूं नामा के लेखक कौन है? तो गुलबदन बेगम जी हैं हुमायूं नामा के लेखक, जो कि नेक्स्ट है आपका आधुनिक भारत। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई किससे लिया था? तो उन्होंने बम्बई लिया था पुर्तगालियों से, ठीक है, दहेज में। और प्लासी का युद्ध मैदान कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल में है। मुगल साम्राज्य के अंतर्गत आने वाले राज्यों में बंगाल सर्वाधिक संपन्न राज्य भी था और इस पर आधिपत्य हेतु तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव एवं बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य प्लासी का युद्ध हुआ था। नवाब के सेनापति मीर जाफर ने धोखा दिया और नवाब पराजित हुआ। मोहनलाल एवं मीर मदान ने अपनी वफादारी का परिचय दिया। मीर मदान युद्ध में बेचारा मारा गया और मीर जाफर को अंग्रेजों ने बंगाल का नया नवाब बना दिया प्लासी युद्ध जीतने के बाद। नेक्स्ट है आपका पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों को हराया, तो अफगानों ने हराया। पानीपत हरियाणा का ती, जो तीसरा युद्ध था उसमें चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में मराठों एवं अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था, जो कि एक अफगान था, अहमद शाह अब्दाली, जो कि जीता, है ना। नेक्स्ट है आपका वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया। अवध आपका लखनऊ है ना, तो किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित है ये क्वेश्चन।
नेक्स्ट है क, क, पूछे ही जाते हैं कि किसने कहाँ से नेतृत्व किया, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में की गई थी? तो लॉर्ड मेयो की हत्या उसके कार्यकाल में की गई थी, ठीक है। और फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, 1838 ईस्वी में स्थापित भारत का प्रथम राजनीतिक संगठन था, तो जमींदारी एसोसिएशन था। जमींदारी एसोसिएशन जिसे कालांतर में लैंड होल्डर सोसाइटी के नाम से भी जाना गया। इसकी स्थापना किसने की थी? उन्नीस मार्च उन्नीस सौ अड़तीस को की गई थी। इसके संस्थापक सदस्यों में द्वारकानाथ टैगोर थे, प्रसन्ना कुमार टैगोर थे, राधाकांत देव भी थे। यह संगठन भारतीय जमींदारों के हितों की वकालत करने के लिए गठित किया गया था और यह भारत का प्रथम राजनीतिक संगठन था, जमींदारी एसोसिएशन, जिसे बाद में क्या कर दिया गया, लैंड होल्डर्स सोसाइटी। नेक्स्ट है आपका, अब सुमेलित करना है महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी से संबंधित इसमें क्या है, दांडी मार्च ऑब्वियस है, है ना। और खान अब्दुल गफ्फार खान से आपका लाल कुर्ती आंदोलन, वल्लभ भाई पटेल से बारदोली आंदोलन, जवाहरलाल नेहरू से लखनऊ कांग्रेस में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। तो चलिए देखते हैं दो का चार किसमें है, तो इसका है डी, दो का तीन होएगा, दो का डी है, हैं दो का तीन, जवाहरलाल नेहरू। एक सेकेंड यहाँ देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन में गाइस, बाईस, बाईस के बाद तेईस कहाँ चला गया, एक सेकेंड ढूंढ के लाती हूँ। तो इसमें देखिए आप, महात्मा गांधी जी से संबंधित है दांडी मार्च, फिर है आपका जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस, लखनऊ कांग्रेस में पूर्ण स्वराज की मांग की थी। वहीं खान अब्दुल गफ्फार खान लाल कुर्ती आंदोलन सही बताया था मैंने, वहीं वल्लभ भाई पटेल आपके बारदोली सत्याग्रह। नेक्स्ट है आपका अंग्रेजों के विरुद्ध भारत छोड़ो की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो 1942 में की गई थी और किसने की थी ये? महात्मा गांधी जी ने। कांग्रेस की बम्बई बैठक में ऐतिहासिक ग्वालियर टैंक मैदान में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुई थी इसकी घोषणा। गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव को कांग्रेस कार्य समिति ने 8 अगस्त 1942 को स्वीकार कर लिया और गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन के समय करो या मरो का नारा भी दिया था। ये भी नेक्स्ट क्वेश्चन बन गया आपका। लोकमान्य बीजी तिलक यानी बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? तो वो है आपका केसरी, और मराठा भी किया था, ठीक है। लेकिन मराठा जो है अलग लैंग्वेज, मराठा लैंग्वेज में नहीं था और केसरी अलग लैंग्वेज में था। नेक्स्ट है आपका जलियांवाला बाग कत्लेआम किस शहर में हुआ था? अमृतसर में हुआ था, है ना, सबको पता है ये नरसंहार कहाँ हुआ था। महात्मा गांधी ने आ, पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था?
तो वह किया था उन्होंने कम्युनल अवार्ड के समय। महात्मा गांधी जी ने पहला आमरण अनशन कम्युनल अवार्ड के समय शुरू किया था। 1932 में पुणे की यरवदा जेल में रहते हुए, है ना, रैमजे मैकडोनल्ड के कम्युनल अवार्ड का। नेक्स्ट है, भगत सिंह सुखदेव राजगुरु को किस बाद केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? तो लाहौर षड्यंत्र केस केस में सुनाई गई थी। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? वह थे आपके जे बी कृपलानी थे। ये भी क्वेश्चन पुराना हो गया। 1908 में छह वर्ष की कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी? तो बीजी तिलक को दी गई थी उनके। ठीक है 1908 में गरमपंथी आंदोलन का नेतृत्व भी किया था इन्होंने। और केसरी मराठा हाँ देखिए ये इसमें दे दिया है। मराठा अंग्रेजी में थी, वहीं केसरी मराठी में थी। मराठा मराठा में मराठी में नहीं थी, अंग्रेजी में थी और केसरी आपका मराठी में थी। और इन, इनसे प्रभावित होकर चापेकर बंधु ने पूना के प्लेग ऑफिसर रैंड की हत्या कर दी थी। परिणामतः अंग्रेज़ सरकार ने प्रतिक्रियावादी व क्रांतिकारी लेखन के कारण 1908 में तिलक को छः वर्षों के लिए भेज दिया था। भारतीयों के विरोध के कारण बंगाल को फिर से कब एकीकृत किया गया था? ठीक है, जब 1905 में विभाजन कर दिया गया था तो एकीकृत कब किया गया? 1911 में। नेक्स्ट, ये हो गए आपके, एक सेकेंड। देखिए गाइस, कहाँ पिछली बार चार क्वेश्चन पूछे गए थे, अब थर्टी वन पे चल रहे हैं हम, ठीक है। <laughs> तो चलिए, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले, और जिसकी स्थापना 1905 में हुई थी। महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन में निम्न घटनाओं का सही कालानुक्रम, तो इसका सीधा आंसर देखते हैं। तो चंपारण सत्याग्रह हुआ था पहले 1917 में, फिर अहमदाबाद मिल हड़ताल 1918 में, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में, असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 में हुआ था। मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में पेश किया था? तो लाहौर में किया था, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका, महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूल रूप में लिखी थी, गुजराती में लिखी थी उन्होंने, ठीक है। नाम था the story of my experiment with truth. निम्न में से कौन उदारवादी मॉडरेट नहीं था? तो, तो मॉडरेट नहीं थे आपके बीजी तिलक, उदारवादी नहीं थे ये, ठीक है, बल्कि गरम दल के थे। बाकी ये फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, ये सभी उदारवादी दल से संबंध रखते थे। नेक्स्ट है आपका, बस अब ये आपके थर्टी फाइव क्वेश्चन इस बार आए हैं। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for listening me.